आज का ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो हमसे क्लास टेंथ पढ़ने के बाद CBSE class ten board exam देकर अब वो class 11th में एंटर कर चुके हैं। क्योंकि class 11th में आपका असेसमेंट होगा तो वो असेसमेंट किस तरीके से होगा, cbse ने इवैल्यूएशन का क्या प्रोसीजर सेट कर रखा है, इस पे एक cbse की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है। अपडेट क्या है मैं आपको पूरा बताऊंगा। मेरा नाम राघवेंद्र सिंह है और मैं इस प्लेटफॉर्म पे फिजिक्स और बायोलॉजी आपको क्लास नाइन्थ एंड टेंथ के स्टूडेंट को पढ़ाता हूँ। तो चलिए क्लास, क्योंकि क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम देने के बाद class 11th में एंटर कर चुके हैं, तो आपने हमसे पढ़ाई की तो class 11th के बारे में कोई नई खबर होगी वो देना भी मेरी जिम्मेदारी है। और आइए इस बारे में क्या Evaluation Pattern है वो आपको class 11th का मैं बताता हूँ। तो इसके लिए मैं आपको cbse की ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलता हूँ। यह है ऑफिशियल वेबसाइट cbse.gov.in और इस वेबसाइट पे बहुत सारे टैब हैं और जब आप ये एकेडमिक वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा ये ओपन होगा और यहाँ आप देख पा रहे हो assessment and evaluation practices of the board for the session 24-25। ठीक है, अब इसको आप क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ ओपन हो चुका है। ठीक है, और इस पीडीएफ में 9, 10th, 11, 12 सबका बताया है, लेकिन हम 11th पे फोकस करेंगे। तो यहाँ 9, 10th का है, ठीक है, और यहाँ आप देख पा रहे हो 11, 12th का है। क्लियर। अब इसको पिछले साल से कंपेयर किया गया है। पिछला सेशन जो था वो 23-24 था और आपका जो अभी class 11th का जो एकेडमिक सेशन है वो 24-25 है। ठीक है, अब इसे जरा ध्यान से देखिए। यहां आप देख पा रहे हैं कि पिछले साल के कंपैरिजन में जो कॉम्पिटेंसी फोकस क्वेश्चन है in the form of MCQ, case based, source based, integrated question, उनका जो वेटेज रहेगा आपके एग्जाम में वो 50% रहेगा। कितना रहेगा? 50%। क्लियर। पहले ये कितना था? पहले ये 40% था, यानी इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है टोटल 10% का। यानी आपके एकेडमिक ईयर 2024-25 class 11th में जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते थे अब वो पिछले साल के कंपैरिजन में 10% ज़्यादा पूछे जाएंगे। उनका वेटेज टोटल 100% में 50% होगा। ठीक है, इसके बाद बचा कितना? 50%। ठीक है, अब बचे हुए 50% में आपके जो एमसीक्यू हैं उनका वेटेज 20% होगा, जो पहले भी 20% था, यानी इस वेटेज में कोई बदलाव नहीं हुआ है। क्लियर। अब आता है कि 50 कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन हो गए, 20% एमसीक्यू बेस्ड हो गए जिसमें चार ऑप्शन होते हैं, तो 50 20 कितने हो गए? 70। अब बचा 30%, तो टोटल 30%, 100 में से 30% में फिर क्या पूछा जाएगा आपका इवैल्यूएशन में कौन से वैरायटी के क्वेश्चन होंगे? तो यहाँ short answer question, long answer question, ठीक है, और इसका मतलब जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनका जो वेटेज है वो 30% होगा, जो पहले 40% था।
यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन दो मार्क्स के, तीन मार्क्स के, चार मार्क्स के, ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं जिनमें लिखना पड़ता है, है ना, सब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो वेटेज है वो कम कर दिया गया है। पहले 40 परसेंट था पिछले एकेडमिक सेशन में, लेकिन अब इस साल आपके class 11th में सब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो वेटेज है वो 30 परसेंट होगा। यानी टोटल 100 परसेंट में से 50 percent competency based, 20 percent MCQ based और बाकी 30 परसेंट आपके सब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और यही पैटर्न क्लास ट्वेल्थ में भी फॉलो होगा। तो इस साल यानी 24-25 सेशन में जो बच्चा क्लास ट्वेल्थ में है उसमें भी यही पैटर्न फॉलो होगा। लेकिन मैं क्लास ट्वेल्थ की बात नहीं कर रहा, मैं स्पेशली फोकस कर रहा हूं class 11th पे। तो स्कूल में जो भी पैटर्न सेट किया जाएगा, जो भी एग्जाम पेपर सेट किया जाएगा, वो cbse की इसी गाइडलाइंस को फॉलो करके सेट किया जाएगा। ठीक है, तो माइंड मेकअप कर लीजिए कि हमको अगर पढ़ाई करनी है तो कंसेप्ट इतने क्लियर होने चाहिए ताकि हमारे एग्जाम के पेपर में 50 परसेंट जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ जाए वो भी हम फोड़ दें, एमसीक्यू पूछा जाए उसको भी फोड़ दें, और 30 परसेंट जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आए उसको भी फोड़ दें। यानी ओवरऑल तैयारी आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, तो अपने दिमाग को उस हिसाब से ट्रेन करना होगा और इसमें हम आपकी मदद करेंगे। अब आप पूछोगे कैसे, तो हमने एक बैच लॉन्च किया है specially for science student, commerce student and humanities student जो class 11th में एंटर कर चुके हैं। ठीक है, ये पेड बैच में आपको कंप्लीट सब्जेक्ट रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा और इस बैच को आप इनरोल करके, बहुत ही अफोर्डेबल बैच है, और इस बैच में आप इनरोल करके class 11th की कंप्लीट तैयारी एनसीईआरटी के हिसाब से आप कर सकते हैं। अब उस बैच के बारे में मैं बता देता हूं। बैच का नाम है अमृत बैच। ठीक है, और इस बैच को एक्सेस करने के लिए सबसे पहले आपके पास Adda247 का ऐप होना चाहिए। नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिए। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपसे कैटेगरी पूछी जाएगी। ठीक है, तो कैटेगरी पूछने में आपको ये ध्यान रखना है, कैटेगरी में आपको सेलेक्ट करना है स्कूल के ट्वेल्व। ठीक है, स्कूल के ट्वेल्व में जाकर ये प्रोसेस ऐप इंस्टॉल करने के बाद करना है। ऐप इंस्टॉल किया, फिर उसमें कैटेगरी में स्कूल सेलेक्ट किया, फिर क्लास सेलेक्ट किया 11th, और 11th में जब आप जाएंगे तो यहाँ आप देख पा रहे हैं ये है Amrit batch for class 11th student. फिलहाल आप देख पा रहे हो तो लिखा है साइंस स्ट्रीम, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स। लेकिन इसके लिए हमने बाकी बच्चे जो ह्यूमैनिटीज या कॉमर्स के हैं तो फिर उन बच्चों का क्या, वो class 11th में ह्यूमैनिटीज और कॉमर्स के सब्जेक्ट कैसे पढ़ेंगे? तो हमने इसमें ऐड कर दिया है ह्यूमैनिटीज और कॉमर्स के भी सब्जेक्ट। ठीक है, यानी अब आप class 11th में किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हो, class 11th की पूरी तैयारी, पूरी साल भर का सिलेबस आप इस बैच में पढ़ सकते हो। अब आप इसको बैच को परचेज करते समय आपको कोड अप्लाई करना है, दैट इज APL15, क्योंकि अगर आप कोड अप्लाई नहीं करोगे तो ये बैच 881 का पड़ेगा, लेकिन अगर कोड अप्लाई कर देते हैं तो आपको 15% का डिस्काउंट मिलेगा और 749 में आपको ये बैच मिल जाएगा। इस बैच में सारे सब्जेक्ट, सारे सब्जेक्ट के लेक्चर मिलेंगे, ठीक है, जो कोर सब्जेक्ट हैं उनके रिकॉर्डेड लेक्चर, ई बुक मिलेगा, ठीक है। ई बुक एक समराइज फॉर्म में चैप्टर को आ, मतलब प्रेजेंट करता है और इतनी हेल्प आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ 749 में। तो अभी जाइए Adda247 के ऐप से अमृत बैच में एनरोल कीजिए और इस बैच को अगर आपने एनरोल कर लिया तो साल भर आपको किसी भी दूसरे बैच में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी बैच से आपकी कंप्लीट Class 11 की प्रिपरेशन हो जाएगी। तो go and apply code APL15 and enrolled in Amrit batch. और इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड करता हूं। I hope you like this video. आपको वीडियो में कुछ पूछना था या कोई डाउट रह गया तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। Thank you so much.